अस्सलाम वालेकुम, welcome to MeerabKaKitchen। आज हम लोग बनाएंगे chicken white karahi. कौन कौन से इंग्रेडिएंट्स चाहिए साथ से डिस्कस करेंगे, मिलकर बनाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले हमने दो कप ऑयल लिया और इसमें हमने डाल देना है chicken. chicken यहाँ पर हमारे पास है आधा किलो। दो कप ऑयल मैंने इसलिए लिया है कि हमने जस्ट इसको फ्राई करना है और इसका कलर चेंज करना है। बाद में इसका जो ऑयल होगा वो निकाल देंगे और सिर्फ दो चम्मच तक ऑयल में पकाएंगे। अच्छी तरह से इसको मिक्स कर लेना है जी। यहाँ पर हमारा कलर चेंज हो चुका है, ऑयल निकाल देंगे और अदरक लहसुन का एक चम्मच पेस्ट डाल देंगे। अदरक जो हमने डाली है उसको पकाना नहीं है आपने, साथ ही आपने डाल देना है आधा ग्लास पानी इस तरह से, और साथ में हमने इसको थोड़ा सा हिला के इसमें आधा चम्मच नमक भी ऐड कर देना। ये नमक डाल दिया हमने। अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और इसको चार से पाँच मिनट तक भूनेंगे ताकि हमारा थोड़ा सा पानी जो है वो खुश्क हो जाए जी। तो पाँच मिनट हो चुके हैं। अब यहाँ पे हम लोग डालेंगे इसके अंदर सारे मसाले। सबसे पहले एक चम्मच हमने ली है सफ़ेद मिर्चें, डेढ़ चम्मच लिया मैंने यहाँ पे धनिया पाउडर, साथ में हम लोग डाल देनी है दो से तीन इलायचियाँ और इसको अच्छी तरह से मिक्स करना है। अच्छा, इसको मिक्स कर रहे हैं। हमने साथ में बना लिया था एक ग्लास दूध दो सौ एम एल का, और उसके अंदर मैंने डाला था खोपरा और बादाम अच्छी तरह से ग्राइंड करके वो दूध हमने यहाँ पे शामिल कर देना। ये हमारे पास दूध है, खोपरा और बादाम, तीनों चीज़ें हमने मिक्स करके ग्राइंड कर ली थी। अब इसको इसके अंदर डाल देते हैं और इसको छः से सात मिनट तक आपने पकाना। आँच हमारी मीडियम टू लो है, ज़्यादा तेज़ आंच पे नहीं पकाना। अब इसको अच्छी तरह से पकने देंगे हम लोग छः से सात मिनट तक जी। तो यहाँ पर हमारा जो कलर है बिल्कुल चेंज हो चुका है। अब यहाँ पर हमने क्या करना है, क्रीम डालनी है। क्रीम कोई से भी यूज़ कर सकते हैं, ऑल पर्स की या किसी भी जो डिब्बे में मिल जाती है इजीली, वो आपने यहाँ पे यूज़ करनी है। बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। अच्छी तरह से इसको मिक्स कर लेंगे। आपने यहाँ पर ये ध्यान रखना है कि आपके यहाँ पे जब आपने क्रीम डालनी है तो आपकी जो आँच है चूल्हे की वो बिल्कुल दम वाली आँच होनी चाहिए, बिल्कुल हाई नहीं होनी चाहिए, मीडियम नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल लो होनी चाहिए। अच्छी तरह से हमने इसको पका लेना ताकि जो क्रीम का कच्चापन होता है वो ख़त्म हो जाए। ये देखिए इसका अपना ऑयल छोड़ रही है क्रीम और दूध का। ये देखिए ये हमारे लास्ट टच आने वाला है। ये देखिए बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही खुशबूदार, इस टाइम खुशबुएं फैली हुई हैं। अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। यहाँ पे हमें डालना है गरम मसाला थोड़ा सा, काली मिर्च का भी यूज़ कर सकते हैं आप, लेकिन मैं यहाँ पे स्किप कर रही हूँ। काली मिर्च डालेंगे तो उसका खुशबू एक अलहदा सी आ जाएगी, वो भी आप डाल सकते हैं जी। तो अब हमने इसमें डाल देनी है सब्ज़ मिर्चें कट लगा के, जितनी आपको रिक्वायर्ड हो। मैंने यहाँ से दो से तीन डाली है। अच्छी तरह से इसको मिक्स कर लेंगे। खुशबू बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की आ रही है। नींबू, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट इंग्रेडिएंट है इसके अंदर। एंड पे आपने डालना है नींबू, बहुत ही मज़ेदार टेस्ट आता है इससे। और हमने यहाँ पे डाल देना है थोड़ा सा हरा धनिया जी। तो हमारी मज़ेदार सी खुशबूदार सी कढ़ाई बन के बिल्कुल रेडी है। आपको डिश आउट करके दिखाते हैं। इसको अच्छी तरह से हिला लेते हैं और ये हमारी फाइनल लुक आ चुकी है। अब इसको निकाल लेते हैं जी। तो हमारी मज़ेदार सी खुशबूदार सी मज़ेदार सी कढ़ाई बन के बिल्कुल रेडी है। बहुत ही मज़ेदार बनती है, आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो के अंदर। अपना ख्याल रखिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब।